हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, गर्मियों का सीज़न शुरू होते ही जो चीज़ सबसे पहले आती है वो है घमौरी। बच्चों में ये सबसे आम बात होती है। अक्सर पसीने की वजह से ये घमौरियाँ हमें हो जाती हैं। हमारे शरीर पर छोटे-छोटे लाल दाने निकल आते हैं। इन दिनों में खुजली व जलन भी होने लगती है। वैसे तो ये चीज़ें होना आम बात है, लेकिन तेज़ गर्मी में इन दिनों को सहना काफ़ी मुश्किल होता है। इन दिनों घमौरी पर बहुत ही ज़्यादा खुजली होने लगती है, जिस वजह से हमारा काम पर ध्यान लगना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि घमौरियों की समस्या को आप कैसे दूर कर सकते हैं, वो भी घरेलू तरीके से। तो आइए जानते हैं। नंबर एक, खीरा। गर्मियों में निकलने वाली इन घमौरियों से होने वाली खुजली को खीरा लगाकर आप ठीक कर सकते हैं। खीरा घमौरी वाले एरिया पर लगते ही ठंडक पहुंचाता है और त्वचा को निखारने में भी मदद करता है। इसके लिए आप खीरे को छील लीजिए और फ्रिज में रख दीजिए। जब तक वह ठंडा ना हो जाए तब तक आप खीरे को बाहर ना निकालिए। उसके बाद अपने चेहरे पर और घमौरी वाले एरिया पर इसको लगा लीजिए। ऐसा करने से आपको राहत मिलेगी। नंबर दो, पाउडर। घमौरियों को ठीक करने के लिए आप पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे पाउडर का इस्तेमाल करें जो त्वचा को ठंडक दे और घमौरियों के लक्षणों से छुटकारा दिलाने में मदद करे। घमौरियों के कारण त्वचा पर होने वाले छालों के आसपास सूजन व खुजली की भी परेशानियां होने लगती हैं। तो दोस्तों, आपको पाउडर का इस्तेमाल कैसे करना है तो चलिए ये जानते हैं। नंबर एक, अच्छे से नहाने के बाद शरीर को तौलिए से पोंछ लीजिए। नंबर दो, जब शरीर अच्छे से सूख जाए तब प्रभावित क्षेत्र पर पाउडर लगा लीजिए। आप चंदन के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर तीन, इसके अलावा चंदन के पाउडर को गुलाब जल में मिलाकर प्रभावित क्षेत्र पर लगाएं। लगाने के बाद पेस्ट को सूखने के लिए छोड़ दें और फिर त्वचा को ठंडे पानी से धो लीजिए। इस पेस्ट दोस्तों ये बात ध्यान रखिए कि इस पेस्ट का इस्तेमाल पूरे दिन में दो बार ज़रूर करना है। नंबर तीन, एलोवेरा। इस पौधे का इस्तेमाल कई त्वचा संबंधित समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है, जैसे कि त्वचा में जलन, खुजली, सूजन, सनबर्न और ghamoriya. इसका ठंडक देने वाला प्रभाव और सूजन रोधी गुण घमौरियों से होने वाली सूजन व खुजली को कम करने में मदद करता है। एलोवेरा त्वचा को मुलायम बनाता है और पानी की कमी भी नहीं होने देता। तो दोस्तों, अब हम जानते हैं कि एलोवेरा का इस्तेमाल स्किन पर कैसे करना है। नंबर एक, आप फ्रेश एलोवेरा जेल ले लीजिए या फिर मार्केट में जो एलोवेरा जेल मिलता है वो ले लीजिए। नंबर दो, अगर आपके पास नेचुरल एलोवेरा जेल है तो उसके पत्ती से जेल निकाल लीजिए। नंबर दो, अब जेल को प्रभावित क्षेत्र पर लगाएं।
नंबर तीन, लगाने के बाद 15 से 20 मिनट तक जेल को अपने चेहरे पर लगा रहने दें। नंबर चार, अब ठंडे पानी से अपने चेहरे को धो लीजिए। दोस्तों, इसका भी इस्तेमाल आपको हफ्ते में दो बार ज़रूर करना है। नंबर चार, दही। दही का ठंडक प्रभाव छाले की वजह से त्वचा पर होने वाली सूजन, जलन और खुजली को कम करने में मदद करता है। ये रोम छिद्र को बंद करता है और घमौरियों का तेज़ी से इलाज करता है। तो दोस्तों, अब हम जानते हैं कि दही का इस्तेमाल कैसे करना है। नंबर एक, एक कटोरी दही लें और फिर इसे प्रभावित क्षेत्र पर लगाएं। नंबर दो, त्वचा पर दही को 15 से 20 मिनट तक लगा रहने दें। नंबर तीन, अब त्वचा को ठंडे पानी से धो लीजिए। नंबर चार, इस उपाय को रोज़ाना पूरे दिन में एक बार इस्तेमाल ज़रूर करें। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलूंगी एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.